Hello friends, welcome to technical guru. दोस्तों, आज हम आपके साथ बात करेंगे भारत के राष्ट्रपति को रिटायरमेंट के बाद क्या क्या सुविधाएं मिलती हैं, उनको कहां पर रहने की जगह दी जाती है। दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ अंत तक, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। दोस्तों, Bharat k rashtrapati यानी President election 2022 नज़दीक है, यानी कि 18 जुलाई को मतदान होना है, 21 जुलाई को मतदान की गणना होगी। तो इसी महीने यानी कि 25 जुलाई को भारत के प्रथम नागरिक कहे जाने वाले राष्ट्रपति ramnath kovind जी का कार्यकाल खत्म हो रहा है। वह भारत के 14वें राष्ट्रपति हैं। रिटायरमेंट के बाद राष्ट्रपति को क्या क्या सुविधाएं मिलती हैं, उनको कहां पर रहने की जगह दी जाएगी, आज हम इसके बारे में आपके साथ डिटेल में बात करेंगे। दोस्तों, अगर हम बात करें रिटायरमेंट के बाद तो ramnath kovind जी को उनके नए आवास में जगह दी जाएगी, यानी कि जो है उनको राष्ट्रपति भवन छोड़ना पड़ेगा और उनको 12 जनपद में एक सरकारी बंगले में रहने की जगह दी जाएगी। खबरों के मुताबिक इस बंगले में पहले पूर्व केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान जी रहा करते थे। 2020 में उनकी मौत के बाद यह बंगला खाली कर लिया गया था और रिनोवेशन में दे दिया गया था। अब इसमें ramnath kovind जी रहेंगे। वहीं साथ ही अगर हम आपके साथ बात करें कि क्या क्या सुविधाएं मिलती हैं रिटायरमेंट के बाद President को, तो इन्वॉल्वमेंट्स एक्ट 1951 यानी कि जो President का एक्ट है, इसके तहत सरकारी सुविधाएं जाती हैं बहुत सारी, जिनमें से मासिक पेंशन के साथ साथ पूरी ज़िंदगी मिलने वाली फ्री रेल और फ्लाइट की टिकट भी होती है। दोस्तों, आइए डिटेल से बात करते हैं कि क्या क्या सुविधाएं मिलती हैं। President इन्वॉल्वमेंट्स एक्ट 1951 के तहत रिटायरमेंट के बाद राष्ट्रपति को हर माह पेंशन मिलती है। पेंशन की राशि 5 लाख रुपए प्रति माह होती है। वहीं इनको एक सरकारी बंगला दिया जाता है जो कि पूरी तरीके से फर्निश्ड होता है। साथ ही इनकी देखरेख के लिए 2 सचिव और दिल्ली सुरक्षा की 2 जवान भी दिए जाते हैं। इसके अलावा इनको 5 लोग पर्सनल स्टाफ में भी दिए जाते हैं। इनके अलावा यानी कि इनके आवास में 2 लैंडलाइन, एक मोबाइल और एक इंटरनेट कनेक्शन भी मिलता है। इसके अलावा पानी और बिजली मुफ्त में रहता है। सरकार की ओर से एक कार और एक ड्राइवर भी दिया जाता है। इनकी सैलरी और पेट्रोल का जो खर्च होता है, यानी कि वाहन का जो पेट्रोल का जो खर्च होता है वह सरकार उठाती है। पर माह 250 लीटर पेट्रोल सरकार की तरफ से दिया जाता है। इनको यानी कि ramnath kovind यानी कि राष्ट्रपति जी को ताउम्र यानी कि जब तक वह रहते हैं तो उनको ट्रेन और फ्लाइट का फ्री टिकट दिया जाता है। साथ ही पत्नी को पर माह 30,000 रुपये बतौर सचिव सहायता के रूप में दिया जाता है।
ये सुविधाएं उनको तब तक मिलती हैं जब तक वे इस दुनिया में रहते हैं। अगर उनके परिवार से या वो खुद दोबारा राष्ट्रपति का चुनाव लड़ते हैं या उनके कोई कैंडिडेट होते हैं वो दोबारा राष्ट्रपति का चुनाव लड़ते हैं और वो जीत जाते हैं तो ये सुविधाएं बंद हो जाती हैं। जब तक वो retirement नहीं होते हैं तो ये सुविधाएं नहीं मिलती हैं, क्योंकि ये सुविधाएं retirement के बाद की हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। साथ ही आपको बता दें कि भारत के राष्ट्रपति यानी 15वें राष्ट्रपति के लिए dropadi Murmu जी को एनडीए की तरफ से उम्मीदवार बनाया गया है। वहीं उनके अपोजिट यशवंत सिन्हा को उम्मीदवार बनाया गया है। तो dropadi Murmu जी, क्योंकि ज़्यादातर मानना यह है कि जो भी पक्ष की पार्टी होती है, सत्ताधारी पार्टी होती है, उसी का राष्ट्रपति बनता है। तो dropadi Murmu जी को आगामी यानी कि अग्रिम राष्ट्रपति बनने पर बधाई। और आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching. जय हिंद।